नमस्कार साथियों, AmritKripa Academy के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। राजस्थान के भूगोल की कक्षाएं लगातार चल रही हैं और इनके अंदर अपना दूसरा टॉपिक अभी चल रहा है, सॉरी तीसरा टॉपिक अपना चल रहा है। दो टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं, तीसरे टॉपिक के अंदर भी कुछ क्लासें हो चुकी हैं, उन क्लासों को भी आप ज़रूर देखिए और उसके बाद लगातार यदि क्लासें देखते हो पीछे वाली क्लासों को तो फिर बाद में वो याद भी अच्छी तरीके से रहता है और रूटीन में भी रहता है। वो प्रश्न को आप रटोगे नहीं, प्रश्न को आप समझोगे। पूरा टॉपिक यदि आप देखते हो तो फिर प्रश्न को समझ कर करते हो, प्रश्न के गलत होने की संभावना बहुत कम होती है। इसलिए पीछे वाली क्लासों में हमने चंबल नदी तंत्र को पढ़ लिया है और उसके अलावा बनास नदी तंत्र को पढ़ लिया है। हम यहाँ पर बंगाल की खाड़ी की नदियों का पहले जिक्र कर रहे थे। एक बार थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं कि हम बात कर रहे हैं किसके, राजस्थान की नदियों की। राजस्थान की नदियां, और इन राजस्थान की नदियों को हमने तीन भागों में बांटा था। सबसे पहले हम जिसकी बात कर रहे हैं वो आपकी है बंगाल की खाड़ी की नदियां। बंगाल की खाड़ी की नदियां, और इस बंगाल की खाड़ी की नदियों के अंदर सबसे पहले हमने चंबल नदी तंत्र को कंप्लीट किया था। चंबल नदी तंत्र को, चंबल नदी तंत्र के बाद में हमने बनास नदी तंत्र को पढ़ लिया है, बनास नदी तंत्र को पढ़ लिया है। इससे आगे आज अपन बात करेंगे, इससे आगे बात करेंगे आज अपन, इतना अपन पढ़ चुके हैं। तो देखिए इसके बाद में हमें बाणगंगा नदी पढ़नी है। अभी बाणगंगा नदी पढ़नी है। देखिए बाणगंगा नदी है, उसका जो अपवाह क्षेत्र है वो यमुना नदी तक है, लेकिन अभी वर्तमान में बाणगंगा नदी है ये आपके यमुना नदी तक पानी नहीं ले जा पाती है। यदि अधिक पानी होता है तो अलग बात है कि पानी वहां चला जाता है। इसलिए इसको आज अपन आंतरिक प्रवाह की नदियों में भी पढ़ते हैं, आंतरिक प्रवाह की नदियों में पढ़ते हैं। ये बात आपको थोड़ी सी याद रखनी है। तो अपन बात करते हैं बाणगंगा नदी के बारे में। देखिए बाणगंगा नदी, नदी का नाम है बाणगंगा नदी।
और ये बाणगंगा नदी है, पहले अपन थोड़ी सी तथ्यात्मक जानकारी ले लेते हैं। एक तो इसके उपनाम, उपनाम इसे अर्जुन की गंगा कहा जाता है, अर्जुन की गंगा। इसे ताला नदी के नाम से जाना जाता है और इसे रुंडित नदी के नाम से जाना जाता है। अभी हम बात करेंगे कि रुंडित नदी इसको क्यों कहते हैं। अर्जुन की गंगा, ताला नदी और रुंडित नदी के नाम से जाना जाता है बाणगंगा नदी को। इसका जो उद्गम स्थल है, इसका जो उद्गम स्थल है, उद्गम स्थल वो आपका है बैराठ की पहाड़ियां, बैराठ की पहाड़ियां। और बैराठ की पहाड़ियां आज की स्थिति में जिस जिले में है वो जिला है कोटपुतली बहरोड, कोटपुतली बहरोड। यहां से यह नदी निकलती है। और उसके बाद इसका जो प्रवाह क्षेत्र है, यानी ये राजस्थान में जिन जिलों से बहती है प्रवाह क्षेत्र है, तो एक तो कोटपुतली बहरोड हो ही गया, कोटपुतली बहरोड जहां से यह नदी निकल रही है। उसके बाद में यह नदी जयपुर ग्रामीण में आती है, फिर दौसा में, दौसा में चली जाती है और उसके बाद भरतपुर के मैदानी भाग में विलुप्त हो जाती है ये। यहां देखो एक चीज, ये नदी पहला अपन, पहले अपना पानी कहां ले जाती थी? यमुना नदी तक। आप ये लिख सकते हो, पहले इसका पानी यमुना नदी तक जाता था। कौन सी नदी तक है? यमुना नदी तक। तो उस हिसाब से ये किसकी हुई? ये बंगाल की खाड़ी की नदियों में पड़ी जाने वाली नदी हुई। लेकिन अब इसको रुंडित नदी घोषित कर दिया है। ये कैसे देखो इधर, इसको देखो एक बार आप देखिए इधर, ये नदी निकलती है यहां से इस तरह से, और ये जिस पहाड़ी से निकलती है उस पहाड़ी का नाम है बैराठ की पहाड़ियां। और ये बैराठ की पहाड़ियां मैंने भी आपको बता दिया कि किस जिले के अंदर है ये, कोटपुतली बहरोड के अंदर है ये। उसके बाद ये नदी यहां पहले ये दक्षिण की साइड जाती है और उसके बाद में इसकी दिशा है वो पश्चिम से पूर्व की ओर हो जाती है और यहां ये जाके मैदानी भाग में विलुप्त हो जाती है भरतपुर में। लेकिन पहले इसका पानी है वो आगे तक जाता था और आगे इस नदी का पानी इधर एक और नदी हम पढ़ते हैं जिसका नाम है यमुना नदी। इस यमुना नदी तक इसका पानी जाता था। ये इधर वाली नदी कौन सी है? ये यमुना नदी है। ये नदी कौन सी है? ये यमुना नदी है। ये यमुना नदी, ठीक है। बैराठ की पहाड़ियों से निकली, पहले इसका जो प्रवाह क्षेत्र है वो जिस जिले में है वो जिला है आपका कोटपुतली बहरोड, कोटपुतली बहरोड। उसके बाद में है जयपुर ग्रामीण, जयपुर ग्रामीण। उसके बाद में ये इसकी दिशा क्या हो जाती है? पश्चिम से पूर्व। ध्यान रखना, आजकल नदियों की दिशा बहुत पूछते हैं तो थोड़ा सा याद रखना ये। बाद में इसकी दिशा हो जाती है पश्चिम से पूर्व की ओर दौसा, और उसके बाद भरतपुर। यहां ये विलुप्त हो जाती है, ये भरतपुर के मैदानी भाग में ये विलुप्त हो जाती है ये। लेकिन ये इसका रास्ता है ये। तो ये यमुना नदी की सहायक नदी हुआ करती थी, ये आज नहीं है और इसका पानी पीछे रह गया, इसलिए इसे रुंडित नदी का दर्जा दिया गया है। ये आपको याद रखना। वापस मैं रिपीट कर रहा हूं कि इसका उद्गम स्थल है वो बैराठ की पहाड़ियां हैं। बैराठ की पहाड़ियां आज की स्थिति में कहां है? कोटपुतली बहरोड जिले में है। उसके बाद जयपुर ग्रामीण में, फिर दौसा में, फिर भरतपुर में। भरतपुर के मैदानी भाग में यह विलुप्त हो जाती है। पहले यह नदी कहां तक जाती थी? यमुना नदी तक जाती थी। उसके बाद में देखिए इस नदी के ऊपर कुछ बांध बने हुए हैं। यहां हमने अभी देखा है कि ये जहां से निकलती है वो बैराठ की पहाड़ियां हैं और इस बैराठ की पहाड़ियों से यह नदी निकलती है। पहले इसकी दिशा रहती है दक्षिण साइड में और जयपुर ग्रामीण के बाद इसकी दिशा हो जाती है पश्चिम से पूर्व की साइड, और फिर यहां भरतपुर के मैदानी भाग में विलुप्त हो जाती है और इसका रास्ता यहां तक यमुना नदी तक था। इस नदी के ऊपर दो बांध बने हुए हैं। यहां एक बांध बना हुआ है यहां एक बांध बना हुआ है और उस बांध का नाम है जमुआ रामगढ़ बांध, जमुआ रामगढ़ बांध। और ये बांध जिस जिले में है उस जिले का नाम है जयपुर ग्रामीण। तो सीधा सीधा प्रश्न पूछ भी सकता है कि जमुआ रामगढ़ बांध कौन सी नदी पर है, तो आपका जवाब क्या होगा? बाणगंगा नदी। उसके बाद में आगे आप चलोगे तो इसी नदी के ऊपर और भरतपुर के अंदर एक बांध बना हुआ है, भरतपुर के अंदर एक बांध बना हुआ है यहां पर, और इस बांध का नाम है अजान बांध। इस बांध का नाम क्या है? अजान बांध। तो इसके ऊपर दो बांध बने हुए हैं भाई, एक बांध तो कौन सा है? एक बांध तो है जमुआ रामगढ़ बांध, और दूसरा बांध कौन सा है? अजान बांध। ये कहां पर है? ये भरतपुर में है, ये भरतपुर में। और इस अजान बांध में जो पानी इकट्ठा होता है, यहां से, यहां से और इसके पानी की आपूर्ति एक राष्ट्रीय उद्यान में की जाती है जो कि भरतपुर में ही स्थित है, और उसका नाम है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। तो केवला राष्ट्रीय उद्यान को जो पानी की आपूर्ति, जलापूर्ति की जाती है वो किस बांध से की जाती है? इसे अजान बांध से की जाती है। तो ये दोनों बांध आपको याद रखने हैं। ये दोनों बांध कहां पर है? ये बाणगंगा नदी पर है। इसके अलावा यहां इस नदी के किनारे यहां एक सभ्यता बनी हुई है और उस सभ्यता का नाम है बैराठ सभ्यता। यदि आपको पूछ ले कि बैराठ सभ्यता किस नदी के किनारे है, यह भी कहां पर है? कोटपूतली बहरोड में, कोटपूतली बहरोड में। बैराठ सभ्यता आपको पूछ ले तो वो किस नदी के किनारे है? बाणगंगा नदी के किनारे है। तो ये पीछे वाली बातें हैं, इसका स्क्रीनशॉट लो आप और उसके बाद आगे वाला देखते हैं अपन, फिर इसका लो। एक इसकी सहायक नदियां और लिख लेना भाई, सहायक नदियां। यहां लिख रहा हूं मैं बाणगंगा नदी की सहायक नदियां, बाणगंगा नदी की सहायक नदियां। यहां सहायक नदियां कौन कौन सी हैं? एक तो है गुमटी नाला, गुमटी नाला, एक है पलासन नदी, और एक है सावा नदी। ये इसकी कुछ सहायक नदियां हैं। कभी पूछ ले कि निम्नलिखित में से कौन सी बाणगंगा नदी की सहायक नदी नहीं है, या फिर पूछ लेगा गोमती नाला और पलासन नदियां ये किसकी सहायक नदियां हैं, तो ये किसकी सहायक नदियां हैं? इसे बाणगंगा नदी की सहायक नदी है। उसके बाद में देखो फिर एक नदी और आती है इधर यमुना में ही जाने वाली नदी, और उस नदी का नाम है गंभीर नदी। क्या नाम है? गंभीर नदी। इस गंभीर नदी का जो उद्गम स्थल है, यानी ये जहां से निकलती है, इसका जो उद्गम स्थल है वो आपका है नादोती की पहाड़ियां, नादोती की पहाड़ियां। और ये नादोती की पहाड़ियां जिस जिले में है उस जिले का नाम है करौली, करौली। यहां से यह नदी निकलती है नादोती की पहाड़ियां से। उसके बाद में इसका जो प्रवाह क्षेत्र है, यानी जिन जिलों में यह बहती है, इसका प्रवाह क्षेत्र है, पहले करौली से निकल रही है तो करौली है ही, उसके बाद में ये चली जाती है गंगापुर सिटी में। गंगापुर सिटी अभी हाल में नवीनतम जिलों में एक है। उसके बाद में ये नदी चली जाती है धौलपुर में, और धौलपुर से फिर वापिस ये करौली में आ जाती है। तो हालांकि करौली को अपने को दो बार नहीं दिखना है। और उसके बाद में ये चली जाती है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश में मैदानी भाग में विलुप्त हो जाती है, मैदानी भाग में विलुप्त। लेकिन ये नदी भी पहले यमुना नदी में जाके मिलती थी। इसको देखो आप, एक बार इस नदी को अपन बनाते हैं, गंभीर नदी है ये। यहां इधर करौली के अंदर यहां से यह नदी निकलती है, और इस पहाड़ी का नाम क्या है? नादोती की पहाड़ी। और यहां से ये फिर गंगापुर सिटी, गंगापुर सिटी से इधर फिर बाद में धौलपुर, वापिस करौली, और उसके बाद में ये इधर उत्तर प्रदेश में चली जाती है। पहले ये नदी आपके, ये नदी भी कहां तक जाती थी? ये नदी आपके यमुना नदी तक जाती थी। ये उधर वाली नदी कौन सी है? ये आपकी यमुना नदी है, ये ये यमुना नदी है, ये यमुना नदी। लेकिन आज की स्थिति में ये उत्तर प्रदेश के मैदानी भाग में ही विलुप्त हो जाती है। जहां से निकल रही है वो है नादोती की पहाड़ी, नादोती की पहाड़ी किस जिले में? करौली जिले में। उसके बाद में गंगापुर सिटी, और धौलपुर। देखो इनके प्रवाह क्षेत्र भी आपको याद करने हैं और उसके बाद में उत्तर प्रदेश। इसके प्रवाह क्षेत्र इसलिए याद करने कि कई बार प्रश्न ये भी आता है कि इस नदी का संबंध निम्नलिखित में से किस जिले से नहीं है, तो फिर बाद में वहां दिक्कत हो जाती है अपने, ठीक है ना। तो करौली, गंगापुर सिटी, धौलपुर, इन तीन जिलों में इसका प्रवाह क्षेत्र है। बात क्लियर हो गई। अभी हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, एक गंभीर नदी और एक गंभीरी नदी है, दोनों का डायग्राम भी अपना अलग अलग बना के और इस बात को कवर करेंगे। अब देखो इसके अंदर एक इसकी कुछ सहायक नदियां हैं, इसकी गंभीर नदी की सहायक नदियां हैं, गंभीर नदी की सहायक नदियां, सहायक नदियां, और उनका नाम है भद्रावती, भैंसावट, भैंसावट, अट्टा, माची और बरखेड़ा, बरखेड़ा। और ये छोटी छोटी नदियां हैं, ये ये जो नदियां हैं ये ये किसकी सहायक नदियां हैं भाई? भद्रावती, भैंसावट, अट्टा, माची, बरखेड़ा, ये सब है गंभीर नदी की सहायक नदियां। और इन नदियों पर एक बांध बना हुआ है जिसका नाम है पांचना बांध। कौन सा? पांचना बांध। और ये पांचना बांध किस जिले में भाई? ये करौली में है ये, ठीक है। पांचना बांध में याद आपको ये रखना है कि ये राजस्थान का राजस्थान का मिट्टी से निर्मित सबसे बड़ा बांध है। ये मिट्टी से निर्मित सबसे बड़ा बांध, सबसे बड़ा बांध, याद रख लोगे ये बातें, ठीक। तो ये जो गंभीर नदी है इसका उद्गम स्थल है नादौती की पहाड़ियां करौली, करौली, गंगापुर सिटी, धौलपुर, उत्तर प्रदेश के मैदानी भाग में विलुप्त हो जाती है। पहले यह नदी यमुना नदी की सहायक नदी हुआ करती थी, या फिर इसका पानी यमुना नदी तक जाया करता था, यमुना नदी तक प्रवाहित होती थी। आज की स्थिति में इसका पानी यहां तक नहीं पहुंच पाता है, ठीक है। गंभीर नदी की सहायक नदियां हैं भद्रावती, भैंसावट, अटा, माची, बरखेड़ा। इनके ऊपर एक बांध बना हुआ है पांचना बांध करौली में, जो कि मिट्टी से निर्मित राजस्थान का सबसे बड़ा बांध है। एक बात ये याद रखनी है आपको, ठीक है। अब देखो इस एक मिनट, इस गंभीर नदी की एक सहायक नदी है और वो मैं अलग लिख रहा हूं, वो क्यों लिख रहा हूं वो बता दूंगा अभी मैं आपको। गंभीर नदी की एक सहायक नदी और है, गंभीर नदी की, अच्छा अच्छा सॉरी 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 एक मिनट, गंभीर नदी की सहायक नदी और उसका नाम है पार्वती नदी। पार्वती नदी ये धौलपुर जिले की नदी है, ये धौलपुर जिले की नदी है ये, ठीक है, पार्वती नदी। और इसके ऊपर ही बना हुआ है पार्वती बांध या पार्वती परियोजना चलती है, पार्वती बांध। ये भी कहां है? धौलपुर के अंदर है। ये बात क्लियर हो गई। अब देखो कुछ कंफ्यूज हो सकते हैं अपने, है ना, वो क्या हो सकते हैं उसको भी अपने पूरा कर लेते हैं कि अपने कुछ शब्दों में कंफ्यूज क्या क्या हो सकता है। एक तो अभी हमने देखी है गंभीर नदी, गंभीर नदी, तो गंभीर नदी है वो तो किसकी सहायक नदी है? यमुना नदी की सहायक नदी है, यमुना नदी की सहायक नदी है। लेकिन वर्तमान में क्या है? वर्तमान में इसका पानी यहां तक नहीं जाता है, तो वर्तमान में ये आंतरिक प्रवाह की नदियों में भी पड़ते हैं इसको अपना आंतरिक प्रवाह की नदी, ठीक है। उसके बाद में एक नदी अपना पीछे पड़ी थी अपन ने गंभीरी नदी, गंभीरी नदी, वो किसकी सहायक नदी थी? वो आपकी बेड़च नदी की सहायक नदी थी, वो बेड़च नदी की सहायक नदी। याद आ रहा है क्या पीछे वाला? बेड़च नदी की सहायक नदी। और हमने ये पढ़ा था कि बेड़च, बेड़च व गंभीरी नदियों के संगम पर क्या है? नदियों के संगम पर कौन सा दुर्ग है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग है, चित्तौड़गढ़ दुर्ग। याद आ रहा कुछ? एक चीज तो याद रखनी, ये ये थोड़ा सा कंफ्यूज वाला वर्ड हो सकता है आपके लिए, ठीक है, तो इसको स्टार लगा लेना आप, अलग से याद करना। एक इसके अलावा और अभी आया होगा आपके कि पार्वती नदी फिर आ गई, तो इस कंफ्यूज को भी आपको दूर करना भाई। एक पार्वती नदी तो हमने पढ़ी थी चंबल नदी की सहायक नदी, चंबल नदी की सहायक नदी, सहायक नदी। और एक अभी हम पढ़ रहे हैं पार्वती नदी और पार्वती नदी, और वो है गंभीर नदी की सहायक नदी, गंभीर नदी की सहायक नदी, सहायक नदी। ये थोड़ा सा आपको याद रखना है, ठीक है। एक लाइन और लिखा देता हूं मैं आपको। हाँ देखो एक लाइन और लिख लेते हैं अपन इसी के अंदर ही नोट लगा के। वो क्या है कि ऐसी राजस्थान की नदियां जिनका पानी यमुना नदी में जाता है, यानी यमुना नदी में पानी गिराने वाली, गिराने वाली राजस्थान की नदियां, राजस्थान की नदियां। यहां पर लिखें सीधा यमुना नदी में, सीधा यमुना नदी में पानी गिराने वाली राजस्थान की नदियां। तो वो कौन कौन सी है भाई जिनका पानी सीधा जा रहा है, बीच में कहीं नहीं, जैसे बनास नदी है उसका पानी तो सीधा यमुना में नहीं जा रहा है क्योंकि पहले वो चंबल में जा रहा है, सीधा पानी। तो एक तो आपकी चंबल नदी हो गई, एक तो हो गई चंबल नदी। एक यदि पानी जाता है या जाता था तो वो नदी कौन सी हो गई, अभी हमने पढ़ी है बाणगंगा नदी। और एक गंभीर नदी, एक कौन सी आपकी गंभीर नदी। ये बात क्लियर है कि नहीं बताओ? ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, इसको भी आप स्टार लगा लेना, ठीक है। ये थोड़ा सा इसका स्क्रीनशॉट लो आप, ठीक है। फिर आगे चलते हैं। अब उसके बाद देखो, अब स्टार्ट करते हैं अपने दूसरा पार्ट। और दूसरा पार्ट क्या है? दूसरा पार्ट, दूसरा पार्ट क्या है? अरब सागर की नदियां, अरब सागर की नदियां।
मतलब ऐसी नदियां जिनका पानी लास्ट में हम इस सब नदियों का एक अलग से टेबल बनाएंगे पूरा, जहां बंगाल की खाड़ी की नदियां हो जाएंगी, अरब सागर की आंतरिक प्रवाह की नदियां हो जाएंगी। वैसे तो याद हो गई होंगी आपके। अरब सागर की नदियां कौन कौन सी हैं, इसको आप एक बार थोड़ा सा समझो। देखो इधर अरब सागर के अंदर क्या है कि यहां आप अरब सागर की तरफ जाओगे, मैं एक बार इधर बना रहा हूं ये डायग्राम, ये यहां बनाता हूं मैं। ये है इधर है अरब सागर, अरब सागर यहां है ना, यहां यहां है आपके खंबात की खाड़ी। क्या है? खंबात की खाड़ी, खंबात की खाड़ी इसका हिस्सा है। और ये क्षेत्र है, ये क्षेत्र ये आपका है कच्छ का रण। ये क्या है? कच्छ का रण, कच्छ का रण। और यहां पर कुछ नदियां हैं जिनका पानी सीधा यहां जाता है। उसमें एक नदी यहां होगी ऐसे, उसका पानी खंबात की खाड़ी में जाएगा, उसका नाम है माही नदी। क्या नाम है? माही नदी। उसके बाद आगे एक नदी होगी जिसका पानी भी खंबात की खाड़ी में जाएगा और वो नदी है साबरमती नदी, साबरमती नदी। उसके बाद आप आगे चलोगे, आगे चलोगे तो यहां एक नदी है जो कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है और उसका नाम है पश्चिमी बनास। क्या नाम है? पश्चिमी बनास। और इधर से ऊपर से एक नदी आएगी, वो भी कच्छ के रण में है और उस नदी का नाम है लूणी नदी, लूणी नदी। ये इनका क्रम भी हो गया, देखो, ठीक है ना। ये प्रश्न पूछते हैं, दो नदियां तो यहां गिरती हैं आपके खंबात की खाड़ी में और दो नदियां यहां गिरती हैं कच्छ के रण में, और इनका क्रम भी हो गया। देखो, पश्चिम से पूर्व या पूर्व से पश्चिम, ये इनका क्रम भी हो गया। जैसे पूर्व से पश्चिम अपना क्रम देख लेना, पूर्व से पश्चिम नदियों का क्रम मैं बार बार बता रहा हूं कि पूछ रहे हैं, ठीक है ना। पहले माही है, फिर साबरमती है, फिर पश्चिमी बनास और उसके बाद में लूणी नदी है। अब इसके अंदर सबसे पहले हम जिस नदी तंत्र को पढ़ेंगे वो अपना है माही नदी तंत्र। एक नंबर पे अरब सागर की नदियों में कौन सा तंत्र हम पढ़ रहे हैं? माही नदी की, सॉरी माही नदी तंत्र। तो आगे आप हेडिंग डाल लो, माही नदी तंत्र।
माही नदी तंत्र पहला जो नदी तंत्र है वो है माही नदी तंत्र। माही नदी तंत्र है, इसका मतलब है इसमें माही नदी और माही नदी की सहायक नदियां हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी? माही नदी की। किसकी? माही नदी की। माही नदी, वही फिर तथ्यात्मक जानकारी है पहले प्रारंभिक रूप से। माही नदी के उपनाम, माही नदी के उपनाम यदि आपको पूछ ले तो इसे कहते हैं वागड़ की गंगा। और हमने पीछे भौतिक प्रदेशों में पढ़ा था कि वागड़ प्रदेश कौन सा है, डूंगरपुर और बांसवाड़ा वाला, ठीक है। इसे कहते हैं कांठल की गंगा। कांठल की गंगा, कांठल का मैदान है वो मुख्य रूप से माही नदी का बहाव क्षेत्र ही है। प्रतापगढ़ का प्राचीन नाम भी कांठल हुआ करता था। कांठल का ताजमहल हमने पढ़ा था। कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देना, किसको कांठल का ताजमहल कहते हैं। तो वागड़ की गंगा, कांठल की गंगा, ये क्षेत्र है, इस क्षेत्र में आदिवासी निवास करते हैं, इसलिए इसे कहते हैं आदिवासियों की गंगा, क्योंकि इस क्षेत्र के लिए इस नदी का वैसा ही महत्व है जैसा नदी, गंगा नदी का महत्व है गंगा नदी के आसपास रहने वाले लोगों के लिए है। तो उनके लिए यह है माही नदी गंगा नदी की तरह वरदान साबित होती है, इसलिए हमने उसके उपनाम दे दिए। ये दक्षिणी राजस्थान की प्रमुख नदी है ये, इसलिए इसे कहते हैं दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा। दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा, स्वर्ण रेखा। इतने इसके उपनाम है, ये सीधे सीधे प्रश्न भाई आते रहते हैं, ठीक है, तो ये आपको देखने हैं। तो माही नदी तंत्र में सबसे पहले हमने बात किसकी की? माही नदी की। माही नदी के उपनाम, माही नदी के उपनाम कौन कौन से हैं? तो माही नदी के उपनाम है वागड़ की गंगा, कांठल की गंगा, आदिवासियों की गंगा, दक्षिणी राजस्थान की सुवर्ण रेखा। अब इस नदी को अपन थोड़ा सा इसका बहाव क्षेत्र और देख लेते हैं। इसको एक बार थोड़ा सा अपन और ऊपर कर लेते हैं, क्योंकि अभी अपन बनाएंगे गंगा नदी, सॉरी माही नदी। देखो इधर माही नदी जहां से निकलती है, माही नदी जहां से निकलती है, यहां मध्य प्रदेश से निकलती है ये, और मध्य प्रदेश में यहां एक झील है जिसका नाम है मेहंद झील। कौन सी? मेहंद झील। और ये मेहंद झील भी विंध्याचल पर्वत श्रेणियों में पड़ती है। पीछे हमने बात की थी कि विंध्याचल पर्वत श्रेणी है, वहां से निकलकर राजस्थान में बहुत सारी नदियां आती हैं, और जिस राज्य से निकल के आती है वो राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश है। तो ये इसका उद्गम स्थल हो गया मेहंद झील।
माही नदी का उद्गम स्थल क्या है? मेहंद झील। यहां से यह नदी निकलेगी, उसके बाद यह नदी राजस्थान की तरफ आती है और मध्य प्रदेश में यहां बहने के बाद, मध्य प्रदेश में बहने के बाद, मध्य प्रदेश में बहने के बाद और यहां राजस्थान में प्रवेश करती है। फिर उसके बाद राजस्थान के बांसवाड़ा जिले में, फिर बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ की बाउंड्री पे बहती है। उसके बाद वापस नीचे की तरफ चली जाती है और इधर डूंगरपुर और बांसवाड़ा की सीमा पर, उसके बाद गुजरात में चली जाती है और लास्ट में यह नदी कहाँ चली जाती है? लास्ट में यह नदी गिर जाती है खंबात की खाड़ी के अंदर। लास्ट में यह नदी कहाँ गिर गई आपकी? खंबात की खाड़ी में गिर गई। ठीक है, लास्ट में कहाँ गिर गई है? खंबात की खाड़ी में। अब देखो, बात अपन ये कर रहे हैं कि राजस्थान में इसका प्रवेश, तो राजस्थान में इसका जो प्रवेश क्षेत्र है उसका नाम है खांदू गांव। क्या नाम है? खांदू गांव। और खांदू गांव कहां पड़ता है? ये बांसवाड़ा में पड़ता है। खांदू गांव है, ये अपने राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे थे एक हरिदेव जोशी, उनका पैतृक गांव है ये खांदू गांव। यहां ये प्रवेश करती है, ये राजस्थान में प्रवेश है ये। उसके बाद इधर बांसवाड़ा में बहती है ये, बांसवाड़ा में बहने के बाद ये प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा की सीमा पर, और उसके बाद इधर ये चली जाती है वापस डूंगरपुर में, और फिर ये फिर ये नदी वापस चली जाती है गुजरात में। यहाँ ये नदी बह रही है मध्य प्रदेश में। पहले ये नदी कहाँ बह रही है? मध्य प्रदेश में। फिर ये नदी राजस्थान में बही। राजस्थान के कौन कौन से जिले हो गए? एक जिला तो हो गया बांसवाड़ा, कौन सा हो गया आपका? बांसवाड़ा। फिर एक जिला कौन सा हो गया? तो एक जिला हो गया प्रतापगढ़, और एक जिला कौन सा हो गया आपका? डूंगरपुर। कौन सा हो गया? डूंगरपुर। फिर बाद में ये नदी चली जाती है इधर कहां पे? गुजरात में। ये क्या है? गुजरात है। और गुजरात के जिस जिले में प्रवेश करती है उस जिले का नाम है महीसागर। महीसागर जिले में ये कहां प्रवेश करती है? गुजरात में। ये प्रश्न पीछे पूछा था किसी एग्जाम में, ठीक है। और लास्ट में ये कहां गिर गई आपकी? खंबात की खाड़ी में गिर गई, खंबात की खाड़ी में गिर गई। बात क्लियर है यहां तक? ये आपकी कौन सी नदी है? ये माही नदी है ये, ठीक है। ये नदी कौन सी है आपकी? माही नदी है ये, ये माही नदी है आपकी। हाँ, तो माही नदी से संबंधित कुछ बातें अपन लिख लेते हैं कि एक तो इसका उद्गम स्थल है। उद्गम स्थल कौन सा है माही नदी का? उद्गम स्थल मेहंद झील। कौन सी? मेहंद झील।
मेहन झील, मेहन झील कौन सी पर्वत श्रेणी में? तो लिखा है विंध्याचल पर्वत श्रेणी में। राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश। फिर इसका प्रवाह क्षेत्र, इसका प्रवाह क्षेत्र, प्रवाह क्षेत्र भारत में तो किन किन राज्यों में है? तो मध्य प्रदेश में है, उसके बाद में राजस्थान है, और राजस्थान के बाद में ये गुजरात में बहती है, गुजरात। फिर राजस्थान में बहाव क्षेत्र, राजस्थान में इसका प्रवाह क्षेत्र, राजस्थान में प्रवाह क्षेत्र, तो राजस्थान में प्रवाह क्षेत्र तो वो किन किन जिलों में है? तो वो आपका बांसवाड़ा में हो गया, बांसवाड़ा में हो गया। और बांसवाड़ा का कौन सा गांव? खांदू गांव, ये याद रखना, यहां मैं लिख देता हूं। ये जो खांदू गांव है ये इस माही नदी का, यहां पे माही नदी, माही नदी राजस्थान में प्रवेश करती है, राजस्थान में प्रवेश, राजस्थान में प्रवेश करती है ये, ठीक है। तो बांसवाड़ा हो गया, उसके बाद आपका प्रतापगढ़ हो गया, और उसके बाद में डूंगरपुर हो गया, डूंगरपुर हो गया। इसका स्क्रीनशॉट लो आप। फिर देखो वापस मैं रिपीट कर रहा हूं, माही नदी के उपनाम वागड़ की गंगा, कांठल की गंगा, आदिवासियों की गंगा, दक्षिणी राजस्थान की गंगा। इसका उद्गम स्थल मेहन झील, विंध्याचल पर्वत श्रेणी, मध्य प्रदेश, राजस्थान में प्रवेश खांदू गांव, बांसवाड़ा, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, ये राजस्थान में प्रवाह क्षेत्र। और तीन राज्यों के अंदर मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। लास्ट में कहां गिर गई? खंबात की खाड़ी में गिर गई है, ठीक है। तो ये याद रखना ये। आप देखो उसके बाद आगे अपन बात करते हैं तो राजस्थान, सॉरी, माही नदी की लंबाई, माही नदी की लंबाई, माही नदी की लंबाई है पांच सौ छिहत्तर किलोमीटर, पांच सौ छिहत्तर किलोमीटर। और राजस्थान में लंबाई कितनी है? यदि ये पूछ ले कि माही नदी की लंबाई राजस्थान में, राजस्थान में लंबाई कितनी है, तो वो एक सौ इकहत्तर किलोमीटर है, वन सेवन वन, एक सौ इकहत्तर किलोमीटर है, है ना। पूरी लंबाई तो पांच सौ छिहत्तर किलोमीटर है, लेकिन राजस्थान में इसकी लंबाई कितनी है? तो राजस्थान में इसकी लंबाई एक सौ इकहत्तर किलोमीटर है। बात आ गई समझ में यहां तक। उसके बाद में देखो और कुछ फैक्ट और लिख सकते हैं अपन यहाँ पे, है ना, और भी अपन कुछ बातें लिख सकते हैं माही नदी के बारे में कि एक तो यह नदी या फिर माही नदी, माही नदी माही नदी करक रेखा को दो बार काट रही है। करक रेखा पढ़ी थी अपन ने? करक रेखा राजस्थान के कितने जिलों से गुजरती है भाई? दो जिलों से, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। ठीक है, करक रेखा को तो पहले ही, पहली क्लास के अंदर अपन ने इसको ही डिस्कस किया था, तो बार बार दोबारा बताने की आवश्यकता है नहीं। माही नदी करक रेखा को दो बार काटती है, दो बार काटती है। ठीक है, उसके बाद में देखो एक इसका आकार है ना, आकार, आकार इस नदी का आकार कैसा है? आकार है उल्टा यू, उल्टा यू नहीं बन रहा है क्या? उल्टा यू, ये इसका आकार है, ये ऐसे तो बन रहा है इसका भाई, उल्टा यू ही है, सीधा यू ये होता है, ठीक है ना। तो इसका आकार कैसा है? उल्टा यू। ठीक, एक इस नदी पर कुछ बांध बने हुए हैं, है ना, नदी के ऊपर कुछ क्या, क्या बने हुए हैं? बांध बने हुए हैं। उसका और अपन थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। देखो इधर एक बार इस नदी को वापस बनाते हैं अपन, हैं, ये नदी आपकी, इस नदी के ऊपर कुछ बांध बने हुए हैं। एक यहां बांध बना हुआ है और इस बांध का नाम है माही बजाज सागर बांध, माही बजाज सागर बांध। और ये बांध किस जिले में है? ये है बांसवाड़ा के अंदर। कहां है भाई? बांसवाड़ा में। तो एक बांध, यानी इसके ऊपर बांध कौन कौन से हैं, है ना, बांध कौन कौन से हैं वो देखो। माही नदी पर बांध कौन कौन से बने हुए हैं? तो पहला बांध कौन सा है? माही बजाज सागर बांध, माही बजाज सागर बांध। और माही बजाज सागर बांध है ये आपका कहां बना हुआ है? ये बांसवाड़ा के अंदर बना हुआ है। इसमें एक बात याद रखनी है, ये जमनालाल बजाज जी के नाम पे है इसका नाम। माही बजाज सागर बांध में एक बात आपको ये याद रखनी है कि यह राजस्थान का सबसे लंबा बांध है, राजस्थान का सबसे लंबा बांध है। देखो राजस्थान का भराव क्षमता की दृष्टि से सबसे बड़ा बांध कौन सा बताया बताओ? यह है राजस्थान का सबसे लंबा बांध है। और सबसे लंबा है तो इसकी लंबाई याद रखना, इसकी जो लंबाई है, इसकी जो लंबाई है वो है 3109 मीटर। कितनी है? 3109 मीटर। यहां तक बात क्लियर है?
उसके बाद देखो फिर इसके ऊपर बांध, अच्छा हाँ अभी प्रश्न पूछा था मैंने कि ये पूछ लेना कि राजस्थान का भराव क्षमता की दृष्टि से सबसे बड़ा बांध कौन सा है, तो आपका राणा प्रताप सागर बांध है। कौन सा है? राणा प्रताप सागर बांध, चंबल नदी के ऊपर बना हुआ है, हमने पढ़ लिया। थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा है कि राजस्थान का मिट्टी से निर्मित सबसे बड़ा बांध कौन सा है, तो आपका आंसर क्या होगा? तो वो आपका पांचना बांध होगा करौली के अंदर। पांच नदियां हैं छोटी छोटी, जो कि आपकी किसकी सहायक नदी है? गंभीर की सहायक नदी है, उन पे बना हुआ है ये। इसके बाद आप आगे चलोगे ना तो इसके ऊपर एक और बांध बना हुआ है यहाँ पर, यहाँ एक और बांसवाड़ा में बांध बना हुआ है और उसका नाम है कागदी पिकअप बांध, कागदी पिकअप बांध। और ये बांध भी कहाँ पर है? ये भी आपका बांसवाड़ा में है। ये भी कहाँ पर है आपका? बांसवाड़ा में है। तो दूसरा जो बांध है ना इसके ऊपर, ये आपका कागदी पिकअप बांध है। कौन सा है? कागदी पिकअप बांध। इसके ऊपर परियोजना चलती है ना, जो माही परियोजना चलती है, है ना, जो कि राजस्थान और गुजरात की संयुक्त परियोजना है, वो अपने परियोजनाओं में पढ़ेंगे वो। तो ये बांसवाड़ा में बना हुआ है। एक बांध गुजरात में है इसके ऊपर, देखो इधर जैसे ये ये नदी इधर गुजरात में चली गई है, इधर ये राजस्थान में प्रवेश किया। एक बांध है गुजरात में, यहां बना हुआ है एक बांध। ये आपका तीसरा बांध है इसे माही नदी के ऊपर, और उसका नाम है कडाना बांध। क्या नाम है? कडाना बांध। ये कडाना बांध कहाँ बना हुआ है भाई? ये गुजरात में बना हुआ है। तो इसके ऊपर ये तीन बांध बने हुए हैं। एक तो माई बजाज सागर बांध जो कि राजस्थान का सबसे लंबा बांध है, और फिर कागदी पिकअप बांध है, और एक कडाना बांध। कडाना बांध गुजरात में भाई, जैसे गांधी सागर बांध है ना चंबल नदी पर, वो कहां पर है? वो मध्य प्रदेश में है। तो ये भी थोड़ा सा याद रखना भाई, ये इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले। ये दोनों चीजें, ये माही नदी के बारे में जानकारी हो गई, ठीक है ना। माही नदी, माही नदी के उपनाम, प्रवाह क्षेत्र, उद्गम स्थल, ये बहाव क्षेत्र हमने देख लिए। ये फिर बाद में माही नदी से संबंधित और बातें देख ली। इनका स्क्रीनशॉट ले आप। ठीक है, मानचित्र में भी बताएंगे इसको आपको। देखो मानचित्र में देखो तो मानचित्र में भी देख लो थोड़ा सा, फिर आप कह दो कि मानचित्र में तो बताया ही नहीं हमें।
देखो इधर, इधर यहां से ये मेहंद झील है, यहां से निकली, फिर खांदू गांव बांसवाड़ा में प्रवेश किया, फिर उसके बाद राजस्थान में, फिर इधर प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ बांसवाड़ा की सीमा में वापस चली गई, इधर डूंगरपुर, डूंगरपुर बांसवाड़ा की सीमा में, और इधर यह नदी कहाँ चली गई, फिर आपके खंबात की खाड़ी में चली गई। ठीक है, ये माही नदी है, ये ये माही नदी है। ये इसका जो प्रवेश स्थल है यहाँ पे, ये कौन सा है? खांदू गांव। खांदू गांव किस जिले के अंदर है? ये बांसवाड़ा में है ये। ठीक है, पहले ये इधर, ये जिला कौन सा है? ये बांसवाड़ा है। ये ये जिला कौन सा है? ये आपका प्रतापगढ़ है। ये जिला कौन सा है? ये आपका डूंगरपुर है। ठीक, तो इसको भी देख लो आप। फिर देखिए, फिर अपन बात करते हैं इसकी सहायक नदियों की। सहायक नदियां, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। माही नदी की सहायक नदियां, ये सहायक नदियां तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आजकल। माही नदी की सहायक नदियां, तो सहायक नदियां देखो कौन कौन सी हैं। पहले एक बार मैं नाम लिख देता हूं इनके, फिर अपन कुछ मोटी मोटी नदियां हैं उनके बारे में तो जिक्र कर लेंगे, है ना। एक है आपकी सोम, सोम नदी, जाखम नदी, अनास नदी, उसके बाद में आपके है मोरेन नदी, चाप, भादर और एराव या ईरी। ये इसकी सहायक नदियां, ठीक है। सोम, जाखम, अनास, मोरेन, चाप, भादर, एराव। अब इसको अपन थोड़ा सा मानचित्र में भी देखने की कोशिश करते हैं नदियों को, एक एक को। ये ज्यादा छोटा तो नहीं हो रहा ना? देखो इधर, सबसे पहले हम बात करते हैं, एक बार माही नदी को वापस बनाते हैं, है ना। ये माही नदी है, ये इधर बना लेता हूं मैं।
ये नदी कौन सी है भाई? ये आपकी माही नदी हो गई, ठीक है, ये नदी हो गई आपकी माही नदी। अब इसकी सहायक नदियों में सबसे पहले हम बात करते हैं सोम नदी की। किसकी? सोम नदी की। ये जो सोम नदी है ना, सोम नदी, ये यहां बिच्छामेड़ा की पहाड़ियां हैं। बिच्छामेड़ा की पहाड़ियों से निकलकर, बिच्छामेड़ा की पहाड़ियां उदयपुर, बिच्छामेड़ा की पहाड़ियों से यह नदी निकलती है। इसका जो उद्गम स्थल है वो क्या है? बिच्छामेड़ा की पहाड़ियां, बिच्छामेड़ा की पहाड़ियां। और ये पहाड़ियां कहां पर है भाई? ये उदयपुर में है, ये उदयपुर में। तो इसका जो उद्गम स्थल है ना, सोम नदी का उद्गम स्थल, उद्गम स्थल है वो क्या है? वो बिच्छामेड़ा की पहाड़ियां है। वो मैं दो दो बार लिख रहा हूं भाई, याद होना चाहिए ये बिच्छामेड़ा की पहाड़ियां, ये सिर्फ याद करने के लिए लिखा जा रहा है। बिच्छामेड़ा की पहाड़ियां कहां पर? उदयपुर में। इसके बाद में इसका प्रवाह क्षेत्र तीन जिलों में, एक तो भाई उदयपुर हो ही गया है ना, इसका प्रवाह क्षेत्र यदि पूछ ले तो एक तो है उदयपुर, और उदयपुर से टूटकर एक नया जिला बना जिसका नाम है सलूंबर, सलूंबर, और एक है आपका डूंगरपुर, डूंगरपुर। और उसके बाद में क्या होता है, यह नदी डूंगरपुर में एक स्थान है बेणेश्वर, बेणेश्वर धाम, बेणेश्वर धाम, बेणेश्वर धाम के पास एक गांव है नवा टापरा, जहां ये बेणेश्वर धाम बना हुआ है। जिला कौन सा है? डूंगरपुर में त्रिवेणी संगम बनाती हुई, इसका मतलब एक नदी और आएगी, त्रिवेणी संगम में बनाती हुई माही नदी में विलय, माही नदी में विलय। बात क्लियर हो गई। यहां त्रिवेणी संगम बनता है, यहां आपका बेणेश्वर धाम है। क्या है? बेणेश्वर धाम। और ये बेणेश्वर धाम जिस गांव में है उस गांव का नाम क्या है? नवा टापरा। जिला कौन सा है? तो डूंगरपुर। ये गांव का नाम एक बार पूछ लिया था भाई, ठीक है।
और क्या बना रही है? त्रिवेणी संगम बना रही है ये। इसका मतलब एक नदी और आएगी, वो इसकी अगली सहायक नदी है और उसका नाम है जाखम। एक तो सोम हो गई और एक कौन सी है? जाखम। जाखम नदी है ये इधर, यहां है भंवर माता की पहाड़ियां प्रतापगढ़ में, और फिर प्रतापगढ़, सलूम्बर और उसके बाद में ये डूंगरपुर में। इसे थोड़े पहले ही, एकदम पास में नहीं, एकदम थोड़े, तो फिर तीन नदियां लगभग हो गई ना, इसलिए क्या बन गया यहाँ पे एक त्रिवेणी संगम बन गया। बेणेश्वर धाम में क्या है यहाँ पे एक भाई त्रिवेणी संगम है। ये क्या है? ये त्रिवेणी संगम, त्रिवेणी संगम, ठीक है। और ये जो नदी है, ये नदी ये जहां से निकलती है वो है भंवर माता की पहाड़ियां, भंवर माता की पहाड़ियां। और ये किस जिले में है? ये प्रतापगढ़ में है, ये प्रतापगढ़ में है ये, ठीक है। ये नदी कौन सी हो गई? ये नदी हो गई आपकी जाखम नदी, जाखम नदी। ये नदी कौन सी है इधर वाली? ये आपकी सोम नदी है। कौन सी नदी है? सोम नदी है ये। तो ये त्रिवेणी संगम है। और ये जो बेणेश्वर धाम है जहां ये त्रिवेणी संगम बना हुआ है, यहां पर लगता है माघ पूर्णिमा को मेला। कब लगता है? माघ पूर्णिमा को मेला लगता है। और इस मेले को कहते हैं आदिवासियों का कुंभ। क्या कहते हैं? आदिवासियों का कुंभ, ठीक है। ये थोड़ा सा लिखो आप, फिर अपन थोड़े से सोम नदी के ऊपर बांध और जाखम नदी पे बांध, उसकी भी चर्चा करेंगे। इसका स्क्रीनशॉट ले एक बार आप। देखो इधर आगे चलते हैं, इधर देखिए, चलो मैं सीधा ही लिख देता हूं, समझ जाओगे आप। इसके ऊपर बांध है। बात पहले अपन किसकी कर रहे थे? सोम नदी की, है ना, सोम नदी की बात कर रहे थे ना। सोम नदी पे कुछ बांध बने हुए हैं, उसके बाद जाखम नदी की पूरी बात करेंगे अपन। सोम नदी पर बांध, सोम नदी पर बांध या बांध परियोजनाएं, उसमें से एक बांध है उसका नाम है सोम कागदर। देखो नाम ही दिख रहा है, सोम सोम, सोम है कागदर बांध। और ये किस जिले में है? ये है उसे उदयपुर जिले में। किस जिले में? उदयपुर जिले में। और इसके ऊपर परियोजना भी चलती है, सोम कागदर परियोजना। दूसरा बांध है सोम कमला अंबा, सोम कमला अंबा बांध। और ये जो बांध है ये आपका डूंगरपुर में है। ये बांध कहां पर है? डूंगरपुर में। तो सोम नदी के ऊपर दो बांध बने हुए हैं, दोनों ही सोम के नाम पे हैं, है ना, सोम कागदर और सोम कमला अंबा। ये सोम नदी के ऊपर दो बांध बने हुए हैं। उसके बाद में हमने आगे वाली जो नदी है वो कौन सी देखी अभी? जाखम नदी। अगली नदी हमने कौन सी देखी इसकी सहायक नदियों में? तो जाखम नदी, जाखम नदी। जाखम नदी का उद्गम स्थल क्या लिखा अपन ने अभी? जाखम नदी का उद्गम स्थल क्या लिखा है? जाखम नदी का उद्गम स्थल लिखा हमने भंवर माता की पहाड़ियां, भंवर माता की पहाड़ियां। और किस जिले में है ये? प्रतापगढ़ में है ये। फिर बाद में इसका प्रवाह क्षेत्र देखेंगे अपन, हैं, राजस्थान में ही बहती है तो राजस्थान में इसका प्रवाह है क्षेत्र। इसका जो प्रवाह क्षेत्र वो तीन जिलों में है। एक तो जहां से ये निकल रही है यानी प्रतापगढ़ है, एक अभी नया जिला पास में बना है इसके सलूम्बर है, और उसके बाद में डूंगरपुर, डूंगरपुर। और फिर डूंगरपुर में क्या बनेगा? त्रिवेणी संगम, है ना, यहां लिख रहा हूं वापिस त्रिवेणी संगम। यह त्रिवेणी संगम कहां बनता है? बेणेश्वर धाम। कौन सा धाम? बेणेश्वर धाम। बेणेश्वर धाम किस गांव में है? उस गांव का नाम है नवा टापरा। जिला कौन सा है? तो वो आपका डूंगरपुर है। ठीक है, क्लियर। उसके बाद देखो, और अब ये त्रिवेणी संगम बन रहा है तो तीन नदियां होंगी, तो वो त्रिवेणी संगम में तीन नदियां कौन सी हैं? तो एक तो हो गई आपकी माही, एक हो गई आपकी सोम और एक हो गई जाखम। पीछे भी हमने त्रिवेणी संगम देखे थे, है ना, वो पीछे वाला याद है क्या? चंबल नदी, बनास नदी, सीप नदी, फिर बनास नदी पे भी अपन कुछ देखे थे, हैं, बिगोद, राजमहल, रामेश्वरम, वो नाम भी याद रखना भाई पीछे वाले। और एक यहां पर बन रहा है त्रिवेणी संगम। एक याद रखना कि इससे नदी के ऊपर एक बांध है और जिसका नाम है जाखम बांध। जाखम नदी के नाम पे ये जाखम बांध, और ये जाखम बांध है ये प्रतापगढ़ में है। ये कहां है? प्रतापगढ़ में है ये। और ये राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध है भाई, राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध।
सबसे ऊंचा बांध, सबसे ऊंचा तो इसकी ऊंचाई याद रखनी है, वो कितनी है? इक्यासी मीटर। एक हमने 18 मीटर और देखी थी एक चीज, 18 मीटर क्या है भाई? 18 मीटर किसकी ऊंचाई थी? हैं? चूलिया जलप्रपात की। ये इक्यासी है भाई, गड़बड़ मत कर देना। चूलिया जलप्रपात, चूलिया जलप्रपात किस जिले में था? तो चित्तौड़गढ़ में। और चूलिया जलप्रपात क्या है? राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात, राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात, ऊंचा जलप्रपात। ठीक है, तो ये भी याद रखना आप, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये दोनों थोड़ी ऊंचाई में गड़बड़ मत कर देना, है ना। ठीक, ये इक्यासी मीटर है और ये आपका अठारह मीटर है। क्लियर? जाखम बांध। अब देखो बांध के चार प्रश्न। भराव क्षमता की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? तो वो तो राणा प्रताप सागर बांध चंबल नदी के ऊपर चित्तौड़गढ़ के अंदर रावतभाटा में। सबसे ऊंचा बांध जाखम बांध हो गया इक्यासी मीटर जाखम नदी के ऊपर प्रतापगढ़ जिले में। सबसे लंबा हो गया माही नदी के ऊपर माही बजाज सागर बांध इकतीस सौ नौ मीटर। और मिट्टी से निर्मित राजस्थान का सबसे बड़ा बांध कौन सा हो गया? पांचना बांध। ये सब याद होना चाहिए, ठीक है। तो एक इसकी सहायक नदी सोम हो गई, है ना, और एक इसकी सहायक नदी कौन सी हो गई? जाखम हो गई, है ना। ये सोम और जाखम से संबंधित बातें हैं। बात आ गई समझ में। अच्छा, सोम नदी की सहायक नदी पूछ लेना, तो सोम जाखम की सहायक, सोम नदी की सहायक नदी पूछ ले तो जाखम इसकी सहायक नदी तो है। एग्जैक्ट तो ये किस में मिल रही है? ये सोम में मिल रही है। तो एक बात ये भी लिखना चाहो ना आप तो लिख लेना इधर, हैं, इधर मैं लिख देता हूं, सोम नदी की सहायक नदियां, की सहायक नदियां, सहायक नदियों से संबंधित प्रश्न आते हैं, इसलिए जिक्र, जिक्र कर रहे हैं अपन। सोम नदी की सहायक नदियां कौन कौन सी हैं? तो एक तो जाखम हो ही गई, एक है गोमती, एक है सारनी और एक है टिंडी। ये भी थोड़ा याद कर लेना भाई, ये सोम नदी की, ठीक है, ये कर लोगे ना, इधर लिख रहा मैंने। ये सोम नदी की सहायक नदियां हैं, जाखम, गोमती, सारनी और टिंडी, इनको भी आपको याद करना है। ये सोम नदी की सहायक नदियां हैं। क्लियर है यहां तक? उसके बाद में देखिए, एक मिनट, अच्छा फिर जाखम नदी की सहायक नदी भी अपन कर लेते हैं। हाँ, जाखम नदी की सहायक नदी पूछ ले तो वो भी याद करनी है। जाखम नदी की सहायक नदियां, तो वो है जाखम नदी की सहायक नदियां सूखली और करमेली, करमेली और सूखली। एक चीज और याद रखनी है भाई आपको, ये जाखम नदी है ना, ये सीता माता अभ्यारण्य के बीच से गुजरती है। ये ये है नदी सीता माता अभ्यारण्य, ये भी आजकल पूछते हैं, अभ्यारण्य से गुजरती है ये, ठीक है। तो ये भी याद रखना। तो दो इसकी सहायक नदी हो गई ना, एक तो सोम हो गई, एक जाखम हो गई, है ना। ये दो कवर हो गई ना अपनी, सोम और जाखम। एक अपन अनास को भी पढ़ेंगे थोड़ा सा, अनास को भी, अनास एक इसकी सहायक नदी अपन पढ़ते हैं अनास नदी, तीसरी कौन सी? अनास नदी। फिर कुछ नाम पे, जैसे थोड़ी देर पहले अपन ने पढ़ा ना गंभीर और गंभीरी, और एक क्या पढ़ा था पार्वती, पार्वती नाम की दो नदियां। तो ऐसे यहां पर भी ये अनास है वो एक बनास है। इस अनास नदी का जो उद्गम स्थल है, उद्गम स्थल है वो आपका आंबेर गांव की पहाड़ियां हैं। ये आंबेर, आमेर अपने वाला ये नहीं है, आंबेर गांव की पहाड़ियां, ये इस विंध्याचल पर्वत श्रेणी में ही है, ये विंध्याचल पर्वत श्रेणी, और राज्य वही मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश। यहां से ये निकल के आती है आंबेर गांव की पहाड़ियों से। और राजस्थान में इसका जो प्रवेश होता है, राजस्थान में प्रवेश, तो राजस्थान में इसका जो प्रवेश होता है ना, वो होता है मेलेडी खेड़ा, बांसवाड़ा जिले में, बांसवाड़ा जिले में, ठीक है। और उसके बाद बांसवाड़ा में बहती है ये और डूंगरपुर में बहती है। बांसवाड़ा व डूंगरपुर में प्रवाहित होकर, प्रवाहित होकर गलियाकोट के पास, गलियाकोट के पास, ये कहाँ है? डूंगरपुर में है गलियाकोट। गलियाकोट के पास माही नदी में विलय, माही नदी में विलय।
ठीक है, ये एक आपकी अनास नदी हो गई इसकी सहायक नदियों में। फिर देखो यदि अपने को पूछ ले कि ये गलियाकोट है, गलियाकोट कौन सी नदी के किनारे है? तो माही नदी के किनारे, तो बेणेश्वर हो गया और एक गलियाकोट हो गया। गलियाकोट, गलियाकोट में क्या रे हैं? बोहरा संप्रदाय की प्रधान पीठ, बोहरा संप्रदाय की प्रधान पीठ, प्रधान पीठ। तो तीन सहायक नदियों के बारे में हमने जिक्र कर लिया है, सोम, जाखम और अनास। अब देखो नाम में कुछ यदि गड़बड़ हो ना, कि कौन कौन से नामों में अपने गड़बड़ हो सकती है, वो थोड़ा सा अपने एक बार और देख लेते हैं। हैं कंफ्यूज वाले नाम देखो इधर, एक तो बनास है और एक अनास है, ये अलग अलग है। ये बनास तो किसकी सहायक नदी है? चंबल नदी की सहायक नदी, चंबल नदी की सहायक नदी। और अनास किसकी सहायक नदी है? ये माही नदी की सहायक नदी है, माही नदी की सहायक नदी। अच्छा, एक नाम और है जहां अपना गड़बड़ हो सकती है अपने, हैं, एक तो ये जोड़ा और एक देखो मोरेल है, मोरेल, और एक अभी हमने पढ़ा मोरेन। क्या पढ़ा? मोरेन। ये अलग अलग है भाई, ये कभी ये मत सोचना कि ये मिसप्रिंट हो गया होगा। मोरेल है ये तो बनास नदी की सहायक नदी है, याद आ रहा कुछ? बनास नदी की सहायक नदी। और मोरेन है ना, ये अभी हमने पढ़ी है, ये किसकी है? माही नदी की सहायक नदी। पीछे नाम पढ़ा ना अपन ने, माही नदी की सहायक नदी। तो ये नाम बार बार मैं लिख रहा हूं, ये इसलिए लिख रहा हूं कि गड़बड़ ना हो, है ना। पीछे अपन ने क्या पढ़ा? गंभीरी और गंभीर, एक तो ये जोड़ा पढ़ा, फिर पार्वती पार्वती, पार्वती पार्वती, और एक अभी अपने नाम आ गए बनास अनास, मोरेल और मोरेन। इसका स्क्रीनशॉट लो आप।
ठीक है। फिर देखो ये माही नदी तंत्र कंप्लीट हो गया भाई, है ना, ये थोड़ा याद रख लेना। ये माही नदी की सहायक नदियां ये सारी हैं, तीन के बारे में अच्छी तरीके से अपने जिक्र कर लिया है। ये आपके वो कंफ्यूज वाला वर्ड है, है ना, और बाकी ये नाम याद कर लेना, चाप, बादर और एराव। क्लियर है यहां तक? अब देखो कोई दिक्कत? अब देखो लूणी नदी को तो अपना अलग से पढ़ेंगे, लूणी नदी तंत्र को। दो नदियां और हैं जो अपने इस अरब सागर के अपवाह क्षेत्र का भाग है। एक नदी है उसका नाम है साबरमती नदी। क्या नाम है? साबरमती नदी। दूसरी नदी माही नदी के बाद हम पढ़ रहे हैं कौन सी? साबरमती नदी। साबरमती नदी, ये साबरमती नदी है, इसका उद्गम स्थल है, इसका जो उद्गम स्थल है ना वो है अपने पादरला गांव की पहाड़ियां, कोटड़ा तहसील उदयपुर। तो कोटड़ा की पहाड़ी आ जाए ना तो भी एक ही बात है, कोटड़ा तहसील उदयपुर, यहां से ये नदी निकलती है, साबरमती नदी। इसका उद्गम स्थल क्या है? पादरला गांव। कोटड़ा तहसील आ जाए ना, कोटड़ा की पहाड़ियां, तो भी बात एक ही है, पादरला या पदराला, ये दोनों नाम ही है। ये पदराला हाँ सही है शायद, एक मिनट इसको सही कर लेते हैं अपन। पदराला, पदराला, पादरना है वो आगे नाम आएगा दोबारा, तो कंफ्यूज ना हो। ये पदराला है, ये पदराला गांव की पहाड़ियां, कोटड़ा, कोटड़ा की पहाड़ियां भी आता है, है ना, तो एक ही बात है ये। आगे बात समझ में। इसके बाद में क्या है, ये जो नदी है अपने साबरमती नदी, ये एक तो उदयपुर और थोड़ी सी ये डूंगरपुर में जाती है, में प्रवाहित होकर, प्रवाहित होकर खंबात की खाड़ी में गिर जाती है, खंबात की खाड़ी में गिर जाती है।
गिर जाती है। तो खंबात की खाड़ी में एक तो हमने क्या देखा अभी कि खंबात की खाड़ी में गिर रही है माही नदी, और एक कौन सी है आपकी? साबरमती नदी। ये दो नदियां आपकी कहां गिर रही हैं? खंबात की खाड़ी में गिर रही है। क्लियर है? इनका क्रम याद रखना। बाद में पश्चिमी बनास और लूणी नदियां ना वो कहां जाएंगी? वो दोनों नदियां आपके उधर है कच्छ के रण में विलुप्त हो जाएंगी। ठीक है। अब ये नदी बहती तो राजस्थान में है, लेकिन मुख्य नदी ये गुजरात की है, क्योंकि राजस्थान में इसका प्रवाह क्षेत्र कम है। मुख्य रूप से इसका प्रवाह क्षेत्र है वो आपके कहां पर है? गुजरात में है। क्योंकि ये जो नदी है इस नदी की लंबाई है ना, आपको पूछ ले कि कुल लंबाई कितनी है इस नदी की, तो 416 किलोमीटर है। और उसमें देखो राजस्थान में है ना, राजस्थान में लंबाई सिर्फ 45 किलोमीटर है। राजस्थान में लंबाई 45 किलोमीटर, सिर्फ कितनी? 45 किलोमीटर। इसलिए आप ये कह सकते हो कि गुजरात की मुख्य नदी है ये, गुजरात की मुख्य नदी, गुजरात की मुख्य नदी है ये। लंबाई देख लो आप, बाकी तो गुजरात में ही है सारा का सारा। और फिर गुजरात, और गुजरात की राजधानी कौन सी है? गांधीनगर। ये तो पता है क्या आपको? गुजरात की राजधानी गांधीनगर और अहमदाबाद शहर, अहमदाबाद शहर में साबरमती आश्रम है। ये सब भी इस नदी के किनारे हैं, है ना। तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर, साबरमती आश्रम, नाम भी साबरमती नदी है, साबरमती आश्रम, साबरमती नदी किनारे साबरमती आश्रम, इन इस नदी के किनारे हैं, ये नदी के किनारे। ठीक है, ये साबरमती नदी है। मुख्य रूप से ये नदी कहां की है? मुख्य रूप से नदी ये गुजरात की है। ये राजस्थान में लंबाई सिर्फ 45 किलोमीटर है, 416 में से। यहां तक बात क्लियर है। उद्गम पदराला, पदराला गांव की पहाड़ी, कोटड़ा तहसील। और फिर राजस्थान में बहती है 45 किलोमीटर, 416 किलोमीटर ये कहां बहती है? गुजर 416 किलोमीटर में से सिर्फ 45 किलोमीटर अपने बहती है, बाकी ये कहां बहती है? तो बाकी ये अपने गुजरात में बहती है। ठीक है, उसके बाद अपन बात करते हैं इसकी सहायक नदियों की। यहां से प्रश्न बहुत अच्छा आता है, सहायक नदियां इसकी कौन कौन सी हैं?
सहायक नदियां, सहायक नदियां। सहायक नदियों में देखो आप, एक इसकी सहायक नदी है वाकल, और वाकल की सहायक नदी है मानसी। यहां लिख रहा हूं मैं, वाकल की सहायक नदी कौन सी है? मानसी। मानसी वाकल जो जल सुरंग पड़ते हुए इन दोनों नदियों को ही जोड़ती है, ठीक है। तो ये इस मानसी है वो वाकल की सहायक नदी है। इसके बाद में एक वेत्रक है, वेत्रक है, फिर है हतमती, एक सेई है, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट नदी है, सेई नदी। एक है माजम या फिर याजम, माजम या याजम नदी इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न पीछे पूछा गया है इस नदी का, माजम या याजम, है ना। तो इसकी सहायक नदियां ये हैं वाकल, वेत्रक, हथमती, सेई, माजम या फिर याजम। इसका स्क्रीनशॉट ले, फिर इस नदियों को हम डायग्राम में देखेंगे इसको। वाकल, वेत्रक, हथमती, सेई, माजम। अच्छा, पीछे अपने हिरण नदी उसमें नहीं लिखी है अपने, अनास नदी की सहायक नदी एक हिरण, अब लिख देता हूं मैं, है ना। कहां लिखा है अपने अनास, पीछे तो पढ़ा है, हाँ इधर देखो, हिरण या हरण, ये दोनों शब्द ही मिलते हैं। ये ये किसकी सहायक नदी है? अनास की सहायक नदी है ये, अनास की सहायक नदी, ये नाम भी याद कर लेना भाई, ठीक है। और इसकी सहायक नदी हो गई वाकल, वेत्रक, हतमती, सेई, माजम और एक मेसवा भी है, मेसवा नदी, ठीक है। इसको अपन थोड़ा सा डायग्राम में और देख लेते हैं। यार मक्खी पीछे पड़ गई एक और, देखो इधर, यह आपकी नदी कौन सी है? साबरमती नदी, साबरमती नदी। उद्गम स्थल क्या है? पदराला।
पहाड़ियां, ठीक है। इसकी सहायक नदियों में सबसे पहले हम बात करते हैं सेई नदी की। हमने पीछे लिखा ना, सेई नदी, ये सेई नदी इसकी सहायक नदी है। एक मिनट रुकना भाई, ठीक, हाँ देखो बात अपन क्या कर रहे थे, सेई नदी की। एक इसकी सहायक नदी कौन सी है? सेई नदी है, सेई नदी। इस नदी का नाम क्या है? सेई नदी, ठीक है। ये सेई नदी जहां से निकलती है वो है पादरना गांव की पहाड़ियां। ये नाम एक जैसे, ये पादरना है वो पदराला है, और ये दोनों उदयपुर में है भाई ये, ठीक है, ये थोड़ा सा याद रखना। और इस सेई नदी के ऊपर एक बांध बना हुआ है, इसके ऊपर एक बांध बना हुआ है और उसका नाम है सेई बांध। क्या नाम है? सेई बांध। और इस सेई बांध से अपने यहां पश्चिमी राजस्थान का एक प्रमुख बांध है, वहां पानी की आपूर्ति की जाती है और उस बांध का नाम है जवाई बांध। क्या नाम है? जवाई बांध। आगे हम पढ़ेंगे जवाई बांध को। जवाई बांध, इस जवाई बांध को पानी की आपूर्ति कहां से की जाती है? इसे सेई बांध से की जाती है। तो एक तो इसकी सहायक नदी कौन सी हो गई? सेई नदी होगी। सेई नदी, सेई नदी तो पादरना है और वो पदराला है, इन दोनों में गड़बड़ मत कर देना ये, ठीक है ना, एक जैसे ही नाम है और इसके उद्गम स्थल आजकल पूछने लग गए, इसलिए थोड़ा सा अपन इसको ढंग से पढ़ रहे हैं भाई। ये छोटी छोटी नदियों के, अरे ये किसके निकल गए ये वाला, इन छोटी छोटी नदियों के उद्गम स्थल स्थल आजकल पूछने लग गए, इसलिए हम इसको याद कर रहे हैं। बात क्लियर है। उसके बाद में इसकी सहायक नदियों में हमने क्या देखी? वाकल। ये देखो मैंने ये लिखा वाकल, वाकल, वाकल की सहायक नदी मानसी है। हाँ क्या हुआ?
एक इसकी सहायक नदी कौन सी है? ये इधर कैसे आ गया ये? अच्छा ठीक है। एक इसकी सहायक नदी है वाकल, इधर बना लेते हैं जैसे ये है वाकल। इस नदी का नाम क्या है? वाकल। ये आपकी है वाकल नदी, वाकल नदी। वाकल नदी निकलती है गोगुंदा की पहाड़ियों से, गोगुंदा की पहाड़ियां, गोगुंदा की पहाड़ियों से और कौन सी नदी निकलती है? बेड़च, ठीक है ना। ये वाकल नदी है। और वाकल नदी की एक सहायक नदी और है, इसका नाम है मानसी नदी। क्या नाम है? मानसी नदी। और इन दोनों नदियों को जोड़कर, इन दोनों नदियों को जोड़ा गया है एक जल सुरंग से। और इस जल सुरंग का नाम इन दोनों नदियों के नाम पे है मानसी वाकल जल सुरंग। मानसी वाकल जल सुरंग, जल सुरंग, मानसी वाकल जल सुरंग। तो वाकल किसकी सहायक नदी है? साबरमती की है। मानसी किस फिर किसकी है? वाकल की है ये। तो अपवाह तंत्र तो एक ही है इसका। और ये राजस्थान की सबसे लंबी जल सुरंग है। ये राजस्थान की सबसे लंबी जल सुरंग, जल सुरंग, ठीक है, याद आ जाएगा ये। पहले तो गए सेई, सेई पे सेई बांध, सेई बांध से जवाई बांध को पानी की आपूर्ति, फिर वाकल गोगुंदा की पहाड़ियों से वाकल की सहायक नदी कौन सी? मानसी। मानसी वाकल को जोड़ के जल सुरंग बनाई, मानसी वाकल जल सुरंग। एक है वेत्रक, वेत्रक इधर डूंगरपुर से आती है, ये वेत्रक इधर डूंगरपुर से आती है और फिर ये गुजरात में जाके इसमें मिल जाएगी। ये है वेत्रक नदी, वेत्रक नदी ये जोधरी गांव की पहाड़ियों से निकलती है ये, और ये पड़ती है डूंगरपुर में, डूंगरपुर में, ठीक है। तो एक वेत्रक हो गई, सेई हो गई, वेत्रक हो गई, वाकल हो गई। इसके अलावा नाम मैंने लिखाई दिए, हथमती है, मेसवा है, ठीक है ना, और माजम या याजम है, ये भी इसकी सहायक नदियां हैं भाई, इनको ढंग से याद कर लेना। ये इस डायग्राम का स्क्रीनशॉट लो आप।
फिर देखो उसके बाद में जो नदी है वो आपकी है पश्चिमी बनास। इसे अरब सागर की तीसरी नदी है पश्चिमी बनास। एक बनास है और ये बनास के पश्चिम में है, इसलिए इसका नाम हो गया पश्चिमी बनास। और एक अनास है, ठीक है। इसका जो उद्गम स्थल है वो सिरोही में है। इसका उद्गम स्थल है सिरोही में, एक स्थान पड़ता है नया सानवारा। नया सानवारा कहां पे? सिरोही में। यहां से यह नदी निकलती है और उसके बाद में गुजरात में प्रवाहित होकर, गुजरात में प्रवाहित होकर कच्छ के रण में गिर जाती है, कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है, विलुप्त। कच्छ का रण है वो अरब सागर का ही भाग है, ठीक है ना। ये पहले यहीं पानी हुआ करता था, लेकिन बाद में यहाँ पर और गाद ये मिट्टी जमा हो गई, अवसाद जमा हो गया, तो आज ये कच्छ के रण के रूप में है। ये एक, एक गुजरात का प्रसिद्ध शहर है दिस्सा। गुजरात का प्रसिद्ध शहर दिस्सा, ये भी किस नदी के किनारे है? ये इसे पश्चिमी बनास नदी के किनारे है ये, ठीक। इसकी सहायक नदियां तो एक तो सूकली है, एक गोहलन है और एक धारवेल है। ये इसकी क्या है? सहायक नदियां। ये सहायक नदियां मैं याद कर लेना, ये प्रश्न पूछते हैं आजकल। बात यहां तक क्लियर है? तो ये इसकी सहायक नदियां सूकली, गोहलन और धारवेल। तो इसका भी स्क्रीनशॉट लो आप। तो ये अपने राजस्थान की कुछ नदियां और अपने आज की हैं। कल अपन लूणी नदी को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे और उसके बाद में आंतरिक प्रवाह की नदियां फिर कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद नदियों पर भी अपने एक कुछ जो प्रश्न है उनका सॉल्यूशन करेंगे। ओके, धन्यवाद।